है बलत से सब्सक्राइब साफ आथ हमने संगह था प्रीवज़ क्लास के इसा में गॉस्थ से जब करएंट करेंट पास होती है और वो करेंट जब चेंज होती है तो यह कुध Ain के अंदर ही एक EMF को induce कर देती गहाँ आपने अदर ही मैं विए कर देना इसमें हमने यह बात करी अँपन से खरते है तो जीरो मेक्सिमम होती है मैंनेतिक फ्लॉक्स में चेंज आता है और इस के अपोसिट डारेक्शन के अंदर इंदर इंदूस होता है इंदूस्ट इंदूस्ट कब जब इस बैटरी को आप जॉइन गड़ते हो और जब इस बैटरी को बैटरी के की को जब आप रिलीस करते हूं कि अब आपी एर्डी जॉइन चुल रहा है जॉइन चल रहा है इसका मतलब इस तैंप एस्टरी स्टेट के अंदर इस सिटेट में जैसे आएगा यह में इफ क्या होगा जी रो क्यूंकि मैंगनेटिक फ्लक्स में कोई चेंज नहीं हो रहा होगा लेकिन जैसे हम इस की को ओप करते हैं open करते ही इसका जो maximum flux इसमें से पास हो रहा था वो क्या होना स्टार्ट हो जाएगा सड़नली जीरो होगा जीरो होते ही maximum to zero तो जो डेल्टा फाई आएगा उसकी maximum हो जाएगी इसका मतलब अचानक से इसका magnetic flux decrease हो गया उसको बचाने के लिए इसके अंदर एक यह मैं इस तरह से setup होगा कि वो इसमें फ्लो होने वाली current का support कर सके पर इसमें इंड्यूस इंड्यूस की डायरेक्शन हो जाएगी इस डायरेक्शन में दोनों ही situation में इंड्यूस तभी होगा जब तक current में variation हो अगर current में variation नहीं है तो इंड्यूस नहीं होगा जब तक करेंट का variation है current होने से मतलब नहीं करेंट के वैरी होने से मतलब है ठीक है तब ही क्या होगा इंड्यूस होगा तो यहां पर अगर हम कुछ अग मैथेमेटिकली कुछ चीज़े डिफाइन करें तो सबते पहले डिफाइन करते हैं हम यहां पर कॉफिशेंट ओफ कॉफिशेंट ओफ सेल्फ इंड्टेंस या सिंप्ली इसको इंड्टेंस भी बूल दिया जाता है या सेल्फ इंड्टेंस भी बूल दिया जाता है तीनों ऐसे कोई सा भी नाम आ जाए एक ही बात है सेल्फ इंड्टेंस इसका सिंबल होता है कैपिटल एल ठीक है तो देखिए यहां पर हमें पता है कि जब भी करेंट इसमें से पास होगी तो जैसे जैसे करेंट की वैल्य को इंक्रीज करेंगे क्या मैंनेटिक फिल भी इंक्रीज होगा the magnetic field linked with the coil will be directly proportional to the current amount of current so can I write phi is directly proportional to I more the current more the magnetic flux less the current less the magnetic flux ठीक है तो जैसे ही proportionality के sign को अठाता है constant आता है और इस constant को ही बोलते हैं क्या this L is called L है क्या basically proportionality constant this is proportionality constant और इस proportionality constant को हमने क्या नाम दे रखा है it is called self inductance या simply inductance self inductance है कि तो हमारे पास एक mathematical expression आगया फाइज इगो स्टो एलाई एलाई हमरा मेनीम था कि किसको बोल रहे हैं हम self inductance तो L is called self inductance या coefficient of inductance या coefficient of self inductance या just simply inductance अगर यहां पर define करना हूं इसको हमें तो कैसे define कर सकते हैं तो हमरे पास formula चाल रहा है 5 is equals to L I when I is equals to 1 ampere then 5 will be is equals to L 5 is equals to L तो यह 5 क्या हो गया एल किसके एक पल हो गया magnetic flux की कब जब current कितनी हो 1 ampere तो उसको wording में कैसे define करें if the current linked with the coil is 1 ampere then the inductance or self inductance is numerically equal to the magnetic flux linked with that coil definition समझ में आगी what is self inductance how do we define the self inductance is that much magnetic flux linked with the coil when the one ampere current flows through that coil simply definition of it okay yeah one part of home and you know that you just say current very garry yogis can dare a key MF in new so going to a kmf set up over and this induce MF is given by minus of d5 by dt minus of d5 by dt यह basic formula होता है according to Faraday and lens law 5 की value अगर 1 से 2 में substitute कर दे हम तो में क्या मिलेगा induced EMF is equals to minus of d5 by dt of Li L तो लेकिन constant है vary क्या कर दिये से current L तो पहली बोल लगा है कि it is a constant proportionality constant जो constant होता है वो differentiation के बहार आजाएगा बहार आजाएगा तो क्या लिख देंगे minus L di by dt this is the formula another formula of E induced EMF in terms of inductance तो जब कोई coil linked है तो एक formula तो यह होता ही है दूसरा formula क्या होता है minus L di by dt very important formula जो next chapter AC में भी काम हाते है ठीक है अच्छा साब अगर मुझे यहां से L को define करना हो इस वाले relation से इसको बोल रहेते हैं 3 so when di by dt is equals to 1 ampere per second इसका बतलब मैंने rate of change of current क्या ले लिए 1 ampere per second तो current हर 1 second में कितने से चेंज हो रही है 1 ampere so rate of change in current is equal to 1 1 ampere per second then E will be is equals to minus L minus तो सिर्फ क्या बता रहा है कि EMF अपने होने का अपने produce होने का क्या कर रहा होगा अपोस कर रहा होगा जिस current के थू यह setup हो रहा है तो बाकी minus का यहां पर और कोई यूज नहीं तो मिसको अगर define करें तो क्या बूलेंगे कि जो L है inductance है यह self inductance है वो किसके equal है induced EMF के कब जब इस coil से link होने वाली current किस rate से change हो रही हो 1 ampere per second से change हो रही हो तो इसको कैसे बूलेंगे the self inductance is equal to the induced EMF setup in the coil when the current linked with that coil changes at the rate of 1 ampere per second तो यह इसका second definition होगी तो L की दो definition है 5 is equals to L and E is equals to L E is equals to L में क्या रहेगा rate of change of current unit rate of change of current rate of change of current क्या है 1 ampere per second से change हो तो इसमें induce होने वाला EMF के equal होता है कौन self inductance और यह क्या है जब current 1 ampere ही flow हो रही हो यहाँ पर change नहीं हो रही हो 1 ampere flow हो रही हो तो जो भी इसका inductance होगा वो क्या बोला जाएगा उस coil से linked magnetic flux के equal is that clear समझ में आती यह बात अच्छा साथ इसके बारे में अब कुछ point क्योंकि हम inductance को as a physical quantity read कर रहे है ठीक वैसे जिसे रेजिस्टेंस होते हैं कैपिसे टेंस होते हैं ठीक वैसे हमें एक physical quantity की तरह इसको treat करते हैं तो अगर कर रहे हैं तो इसकी कुछ छोटे मोटे point भी लिख लें सेल्व इंडक्तेंस इस इंडक्तेंस ही लिखता हूं इंडक्तेंस इस क्वांटिटी कैसी क्वांटिटी है यह इसकेलर या वेक्टर वेरी गुड क्यों अच्छा डारिक्ष्ट एल का फॉर्मुला अगर मैं पूछ हूँ यहां किस से मिदर के बनाएं फाई और आई से फाई खुद क्या होता है स्केलर और और आई वेक्टर तो नहीं होता। इन चर्नल हम उसको इसकेलर ले लेते हैं तो क्या होगी यह उपाँडरी को इस एक कि देखने होती है स्केलर मुएपuse तो इस चोटे चोटे पॉइंट है जो ध्यान रखने होते हैं तो इस स्केलर कॉंटिटी सेकेंड आप से पूछा जाए ऐसा यूनिट एस लामीटर अपॉन एंपयर एल क्या होती है कि वैबर पर एंपयर वेरी गुट एक तो हो गई वैबर पर एंपयर क्यों क्योंकि एल इस इकोस्टू फाई अपाउन आई से एल इस इकोस्टू फाई अपाउन आई से क्या बन गया वैबर फाई की इनिट वैबर पर एंपयर और क्या हो जाता है second formula अगर मैं यहां से देखूँ L का formula यहां से देखूँ तो यह क्या बन जाएगा L का formula E upon Di by dt E हो गया volt ठीक है और Di हो गया ampere per second volt second per ampere ठीक है volt second per ampere तो इसकी दो यूनिट हो गई एक volt second per ampere और एक वैबर पर ampere और actual में जैसे हम define करते हैं on the honor of force को हमने define कर रखा है ऐसा यूनिट में नूटल वैसे ही जोसेफ हेंड़ी ने यह जो काम फेराडे ने किया था सेम काम इंग्लेंड के अंदर जोसेफ हेंड़ी ने किया था इन ही सारी चीजों पर electromagnetic induction ने ही सब चीजों पर तो इसलिए उसको भी कुछ honor दिया गया और इसकी जो ऐसा यूनिट है उसको बोला जाता है हेंड़ी ठीक है तो हेंड़ी क्या हो जाएगी 1 हेंड़ी बोले तो so E is equals to sorry E is L is equals to E upon Di by DT when E is equals to 1 volt when E is equals to 1 volt and Di by DT is equals to 1 ampere per second then L will be is equals to 1 volt second per ampere and it is called 1 henry 1 henry 1 henry को अगर define करना हो आप से आपके 1 marks में अगर question पूचा जाए define 1 henry and whose unit is henry तो पताओ नीचे henry is the unit of inductance ठीक है दो तरह के inductance हम पढ़ेंगे self inductance mutual inductance दोनों ही inductance की unit पूछ रहे है तो वो unit क्या होगी henry ही होगी ठीक है तो उसको define कर से करें 1 henry किसके बराबर है किसके equal होगी जब induced EMF कितने volt का हो 1 volt कब हो जब coil से linked current किस rate से change हो रही हो 1 ampere per second से तो उसको define कैसे करें the inductance or self inductance of a coil is numerically equal to 1 henry when a 1 volt of EMF is induced in a coil due to the change in rate of change in current at the rate of 1 ampere per second so या फिर when when the current linked with the coil changes at the rate of 1 ampere per second then and if 1 volt of EMF is induced in that coil then the inductance of that coil is said to be 1 henry definition clear कितने को सम्झा आगया होई अभी what will be the next point क्या हो लिख लेंगे scalar quantity होगी असा unit लिख दा दी next क्या हो जाएगी dimensional formula what should be the dimensional formula of L M1 L2 T-2 A-2 M1 L2 T-2 A-2 Very good M1 L2 T-2 A-2 आपको मैंने बता भी रखा है Phi का dimensional formula याद रखने का तरीका energy पर ampere या work पर ampere याद रखने के साथ से ये W का formula तो क्योंकि हमें याद रहता है energy of work का formula M1L2 T-2 और ampere inductance कहाँ पर आपको देखने को मिलता है experiment के दोरा तो माल लीजी हमने क्या किया एक कोईल ली कोईल बोले तो एक long solenoid which is wounded over a soft iron core तो ये माल लीजी जो marker है इसको आप माल लीजी क्या है ये iron का cylinder और इसके उपर मैंने insulated conducting wire copper wires को turn कर दिया बांद कर दिया तो ये विवस्ता ये arrangement इसको बोला गयता है एक और नाम होता है इसका chalk coil ये वाली इसका दूसरा नाम क्या होता है chalk coil ठीक है cube lights वगरे के अंदर रहती पी चोक को वगरे अब आज कल तो LED ट्यूबलेट्स आदी है chalk coil तो हमने बिसिकली एक solenoid लिए long solenoid और इसको series में connect कर दिया battery के साथ एक लगा दिया इसके की और एक लगा दिया variable resistance बोले तो real state ठीक है इस इस दखी ये battery ठीक है साथ अब इसको इसके अंदर चेक करने के लिए कि क्या वाकई में EMF induce होता है कि यह हम कैसे मान ले कि EMF induce हो रहा है अधा कैसे चलेगा तो हमने इसके अंदर बोला था कि जब इसको join कर दिया जाता है join करने के लाद फिर से जब release करते है तो इसमें फिर भी current बनी रहती है इसको जब हम open कर देते हैं तो क्या होता होगा ये join नहीं माल लीजिए अभी current इसमें flow हो रही है अभी हमें दिख नहीं रहा कि inductance या EMF induced हुआ पड़ा था या नहीं हुआ था लेकिन हम ये भी बोल रहे हैं कि जब इसको open करेंगे तो इसके अंदर magnetic flux decrease होना start हो जाएगा decrease होगा तो flux में change आएगा flux में change आएगा तो एक EMF induced होगा ये सब कुस theoretically चल रहा था तो EMF उस direction में induce होगा जिस direction में original EMF था है यह है original EMF original EMF के through current इदर जा रही थी लेकिन जैसे मैंने इसको off कर दिया यहां की current एकदम से गायप current जैसे इदर से गायप होई इससे link होने वाला magnetic flux तुरंट खतम तो ये coil के अंदर वाले जो electron ने इस तरह से orientation लेंगे कि एक EMF को induce कर सके और एक current को flow करवा सके किस direction में इस direction में current खतम होई थी तो खतम ना हो यानि कि same direction के अंदर current को flow करवाना चाहेंगे यह तो था theoretical concept यहां कैसे दिखेगा मैं तो हमने क्या किया starting के अंदर ही अभी वाली यह ओपन है ठीक है अभी कोई current flow नहीं होगी इसके parallel में inductance के parallel में एक connect कर दिया bulb यह a point b point तो यह भी a और b के बीच में यह भी a और b के बीच में तो parallel के अंदर bulb हमने connect कर दिया बल्ब करने के बाद अभी bulb off है क्योंकि कोई current flow नहीं होगी कहीं से भी हमने starting के अंदर की को join कर दिया याने कि इसको switch on कर दिया switch on करने के बाद यह resistance हमारे पास variable है इसकी help से हम इसमें से इतनी ही current pass करेंगे जिससे just glow हो जाए याने कि बहुत ज़्यादा glow ना हो तो बिल्कुल light dim तरीके से ग्लो रहा है कि अच्छा था जब हमने इसको ग्लो करवा दिया circuit पूरा चल रहा है सब कुछ है current इधर भी जा रही है उधर भी जा रही है यह में फगरे कुछ इंडीश हुआ होगा वो हमें भी समझ में नहीं आ रहा दिखनी रहा तो उसको देखने के लिए हमने क्या किया इसको अच्छानक से सडनली इसको स्टॉप कर दिया इस्टॉप करते ही क्या हुआ लॉजिक यह बोलता है कि current जैसे बंद बल्भी at once बंद हो जाना चीए ग्लो करना बंद कर देना चीए लेकिन देखा यह जाता है कि for a few milliseconds for a moment यह अपनी जो जितने से ग्लो कर रहा था उससे भी ज्यादा अचानक से ग्लो हुआ और फिर बंद हुआ कि क्या बोल रहा हूं इसको जब हमने आफ कर दिया आफ करते ही यह उस टाइम बंद नहीं हुआ होना चाहिए था लेकिन हुआ नहीं जबकि यह उससे जितना जितना ग्लो कर रहा था उससे भी थोड़ा ब्राइटली ग्लो हुआ और फिर वो बंद हुआ ग्लो होना कैसा कैसे हुआ गा तो उसकी एक्स्लेशन देखो कि अई घिगाल कॉनसेट हमारा काम कर रा था और नहीं कर रह था जैसे मैंने इसको रिलिस किया जाएं था रिलीस करते ही मान लीजिया यह शुरू में थी टैन एंपियर जैसे रिलिस किया 10-1 एंपिया से सीधी करेंट कित यह जैसे मैंने इसको बंद गया इससे माणनेटिक फ्लक्स तेन वेबर से तुरंथ कितना आ गया जीरो आप मान लीजी थोड़ा इन बेट्विन मान लीजे टू आ गया जीरो आने से जस्पहले मान लीजे जो सही पर आई ताहिए आपको जीरो से से इसका डेल्टा फाई कितना आएगा एट एन माइनस नाइन होता तो बन गाता था टैन माइनस एट होता तो टू आथा तो जैसे है यह करेंट पूरी जीरो गये और यह वेबर भी पूरा फाई बन से फाई टू यह भी जीरो गया तो क्या हम बहुत सकते हैं कि इस ताइम पर डेल्टा फाई maximum हो चुका होगा maximum होते ही change अगर maximum का है तो induced होने वाला एमफ भी क्या बहुत जादा लार्ज होगा yes or no whatever EMF will be produced in the coil it should be very much large since the magnetic flux has been decreased from its maximum value to zero value and hence the change in magnetic flux is maximum if the change in magnetic flux is maximum then E is directly proportional to delta phi delta phi is maximum E will be maximum maximum current will be flowing and this current should be flowing in the supportive direction of the current if it is in the supportive direction then the bulb will be able to do it it will be able to do it yes or no so the bulb because it was before the current it was glowed but when the current is closed it will be closed but it will be closed suddenly the current produced EMF set up and it will for a moment glowed and then it will be closed so this demonstration proves that there was self induction effect in the coil if it is not self induction then the bulb should be at once off it should not be glow so let's discuss now the self induction of a long solenoid so let's suppose long solenoid having a large number of tons and let l is the length of the solenoid and r is this radius okay and a is its cross sectional area so that means a should be is equals to pi r square for each turn if n is the number of tons per unit length number of tons per unit length and capital n is total number of tons total number of tons of the solenoid then i can write small n should be is equals to total number of tons per unit length capital n by l clear a chata jesse hummiss solenoid go kisi battery se connect karengi ह buna बेतरी से घर करेंगे क्या होगग's magnetic field सेट-प अब हमें बता है लॉंग ईंसाइड जो भी magnetic field setup होता है वो पॉस्टन होता है area inside the solar night whatever magnetic field will be setup it should be constant ठीक अच्छा कि इसाथ कितना होता है वह if I current is flowing through each turn having the small n number of turns per unit length then what should be the magnetic field flowing through this solenoid or linked with this solenoid mu not I mu not N I very good mu not N I if A is the cross sectional area of each turn then this is the first step second step then magnetic flux magnetic flux of each turn each turn this is the five one so that I can get one turn five one should be how much B A B A mu not N I A and here what is A pi A square अगर ये एक turn का है तो total magnetic flux linked through all the turns should be therefore total magnetic flux of entire entire turns should be N into 5-1 ये simply N B A N B A value substitute करते हैं तो कितना हो जाएगा N B की value mu naught N I A equation 1 2 3 capital N की value क्या यहां से small N की terms में निकाल सकते हैं N L small L मान रहे हैं तो N की value क्या substitute कर दूँ N L क्या हो जाएगा phi total कितना हागा mu naught N square I I A L या या इसको थोड़ा सा ऐसे लिख जित हो में L I A ठीक है equation number 4 but we know that अगर phi is the magnetic flux linked with the coil and if the inductance of this coil is L then what should be the relation if L is the self-inductance of the coil self-inductance of the coil then then phi should be is equal to L I L I equation number 5 4 and 5 दोनो ही total magnetic flux को represent कर रहे है जो associated है अले है इस coil से so both should be equal what do we get so by 4 and 5 4 and 5 we get क्या मिल जाएगा L I is equal to mu naught N square L I A I से I cancel L की value हागी क्या हमारे पास क्या यह हमारा है E में क्या topical self-induction यह self-inductance लिख देता है self-inductance to find the self-inductance of a long solenoid क्या find कर लिया हमने long solenoid का self-inductance कितना होगी है mu naught N square L A इसी को अगर different different form में लिखना हो आपको तो क्या लिख सकते हो तो एक formula तो आपके पास आई गया है mu naught N square L into A second formula क्या लिख सकते हो L की value N की value substitute कर दो capital N की terms में total number of tons की terms तो क्या लिख दूँगा mu naught N की जगे N by L का whole square तो N square upon L square और 1 L से 1 L cancel हो जाएगा तो यह दूसरा formula हो गया ठीक है दो formula होगे सामने ही लिख देता हूं उसको भी mu naught N square A by L since N is equals to N by L यह रहाँ देते यह जो भी inductance है यह किन-किन चीजों पर depend कर रहा है so this is the this is the क्या required expression of expression of self-inductance of solenoid self-inductance of solenoid ठीक है तो यह किस-किस पर depend कर रहा है यहाँ पर L N पर A पर ठीक है large area तो large self-inductance ज्यादा number of turns ज्यादा self-inductance ठीक है साथ ही साथ अगर यह mu naught है तो इसका मतलब mu naught क्या होता है permeability permittivity होता है epsilon epsilon naught electric permittivity यह कहा है magnetic permeability तो अगर मैं कोई medium ले लो mu naught किसकी बोली जाती है free space या air की magnetic permeability तो अगर मैं इसको किसी coil को किसी medium में डाल दूँ let's suppose water में dip कर दिया oil में dip कर दिया तो हर एक material different तरीक का है तो उसकी magnetic permeability भी यानि कि magnetic field pass करने की ability कि वही मैं सामने magnet के सामने cardboard लगा रहा हूँ या थिक plastic sheet लगा रहा हूँ या metal रख रहा हूँ किस में से magnetic field line pass हो सकती है water रख रहा हूँ क्या उन में से pass हो सकती है तो magnetic permeability क्या बताती है magnetic field line के pass हो सकने की ability को कि कौन allow करता है तो अगर मैं बोल दूँ कि if the setup is dipped in a material having magnetic permeability mu m then that time L should be is equals to instead of mu 0 what I need to write mu m then और अगर इसको हमे relative permeability permeability की terms में लिखना हू so कैसे लिख सकता हूँ if mu r is the relative permeability of the material permeability of the material then mu m को क्या लिखा जा सकते है more mu not into mu r substitute the value and we got the final answer mu not mu r तो इसको ऐसे लिख दू mu r mu not n square l a या mu r mu not capital n square a by l इसका मतलब किसी भी material में इसको डालने पर इसका inductance mu r time बढ़ जाता है या mu r time हो जाता है तो इसके में बोलता है कि डिप करेंगे तो increase हो जाती कितनों को समझ में आ गया वह यह पूरा टॉपिक कि आज की सवा यहीं सवाबत होती है